नमस्कार, INBCN NEWS के भविष्य दर्पण में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम जानेंगे नवरात्रि के विशेष महत्व के बारे में, नवरात्रि का मुहूर्त क्या है, किस समय पे हमें घट स्थापना करनी है और देवियों की उपासना नवरात्र में नवरात्रों की कैसी करनी है। इसके लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में उपस्थित है ज्योतिषाचार्य जी श्रद्धानंद मोहन जी। इनसे हम जानेंगे पूरे नौ दिनों की उपासना और नवरात्र का विशेष महत्व। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारे इस कार्यक्रम में। सबसे पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि नवरात्रि का क्या महत्व होता है, क्या बताओगे?
देखिए, सबसे पहले INBCN के सारे दर्शकों को नवरात्रि के इस महापर्व में स्वागत है सबका, सबको बहुत बहुत अभिवादन इस नवरात्रि के पर्व का। और ताकि ये जो अपना पर्व है नवरात्रि का है, तो माता के वंदना से शुरू करते हैं पहले। ओम नमो दिव्यै महादिव्यै शिवाय तन्नमः, नमः प्रकृतये भद्रायै नियता प्रणता स्मताम। ओम शरणागत दीनार्त परित्राण परायणे सर्वश्रेयार्थ हरे देवी नारायणी नमोस्तुते। यानी मतलब क्या है, जो माँ प्रकृति है, प्रकृति के वजह, प्रकृति के अंदर पूरा माँ सम्मिलित है, और जिस माँ के वजह से प्रकृति पूरा इस आवरण छाया हुआ है ना, सृष्टि ब्रह्मांड छाया हुआ है, उस माँ के आंचल में जो प्रकृति बसता है, जो प्रकृति माँ के कंट्रोल में है, उस माँ को नमन करते हैं पहला। दूसरा, शरणागत दीनार्थ परित्राण परायणे सर्वश्रेयार्थ देवी नारायण नमोस्तुते। यानी मतलब क्या है, जो माता के शरण में रहता है उसके सारे कष्ट सारे दुख माँ हर लेती है। देखो प्रिय दर्शकों, ये नवरात्रि का जो पर्व है ये बहुत बड़ा पर्व है। हालाँकि ये जो अपना अश्विन नवरात्र है, सबसे बड़ा शारदीय नवरात्र को बहुत बड़ा नवरात्रि माना जाता है। इसमें देखो, ये नवरात्रि जो रहता है, नौ रात्रि बोलते हैं, नौ दिन होते हैं, लेकिन नौ रात्रि का महत्व इसीलिए क्योंकि ये देवी का जो शक्ति होता है वो नौ रात्रों में रात्रि वेल जो पूजा करते हैं उसमें उसका शक्ति ज्यादा रहता है माता का। और देखिए, ये जो नौ का संख्या है, एक से लेके नौ तक का सबसे बड़ा है, नौ के बाद कोई संख्या नहीं देखिए, फिर दस आ जाता, ठीक है।
बिल्कुल।
नौ देवियाँ हैं, नौ ग्रह हैं, और हमारे शरीर में भी टोटल नौ द्वार है, जिसकी वजह से प्राण आता है जाता है। और ये जो शाक्त रहते हैं, जैसे हम लोग योग में, पतंजलि के योग में सात चक्र मानते हैं, ये तो शाक्त होते हैं ना, जो माता की उपासना नौ चक्र मानते हैं, उसमें ललना चक्र और, और एक अपना चक्र आता है जिसको वो मान के चलते हैं। ये नौ चक्र, नौ ग्रह, नौ द्वार, और माता के गर्भ में भी बच्चा नौ महीने रहता है। देखिए ये नौ क्या, नौ का संख्या परिपूर्णता का है।
बिल्कुल।
परिपूर्णता इसीलिए क्योंकि नौ के बाद और कोई संख्या नहीं है, ठीक है। देखो ये जो नौ नवरात्रि है, नवरात्रि आके नौ दुर्गा का उपासना होता है। कैसा है? शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी, चंद्रघंटा, कुष्मांडा, स्कंद माता, कात्यायनी, कालरात्रि, महागौरी, सिद्धात्री, नौवीं देवी लास्ट है।
बिल्कुल।
ये नौ देवियां भी, नौ ग्रह भी नौ देवियों के सांकेतिक रूप माने जाते हैं।
बिल्कुल।
इसमें कैसा है, हम आगे देखेंगे कौन से राशि वाले किन किन देवी का पूजा करना, किन को उनको लाभ कैसा होगा।
बिल्कुल।
ये था। देखो पहली बात है, नवरात्रि का दो सांकेतिक रूप है आपने जो पूछा है। पहला है एक अपना भौगोलिक शास्त्र से एक अपना भौतिक उसका कारण। पहला देखो क्या होता है, नवरात्रि जब चालू होता है अक्टूबर के एंड में या फिर अक्टूबर के बीच में चालू होता है। तो ये जो नवरात्रि चालू होता है ना, तभी क्या होता है, बारिश और गर्मी रहते रहते ठंडी में प्रवेश करता है।
बिल्कुल।
एक तो शरीर उसको सेट होना और नया अपना फसल निकलता है, नया अपना खेत में फल निकलते हैं, उसको खाना पीना सेट होना। और सबसे बड़ी बात क्या होता है, जब ये गृह अपना गर्मी से लेके या बारिश से ठंडी के अंदर शरीर प्रवेश करता है, शरीर के अंदर बहुत सारा अपना मेटाबॉलिज्म सेट होना रहता पहला।
बिल्कुल।
दूसरा, इस एटमॉस्फेयर जो अपना अपना धरती है, इस धरती में भी बहुत सारे वायरस नए नए पैदा भी होते हैं, नए उसमें डेवलपमेंट्स होते हैं। उसको बेस एक करने के लिए, उसको एक स्टेबल करने के लिए, उसको एक स्थिरता लाने के लिए हमारे पूर्वज नवरात्रि का पर्व मनाया जाता है। इसके अंदर हम नौ दिन उपवास करते हैं, खाना पीना त्याग देते हैं।
बिल्कुल।
कई लोग सिर्फ आ, सिर्फ फल के ऊपर करते हैं, कई लोग फिर पानी के ऊपर करते हैं। तो इसका अलग अलग उसका महत्व है। इसका आध्यात्मिक लाभ भी मिलता है लोगों को, प्लस अपना शारीरिक स्वास्थ्य लाभ भी मिलता है। अपने पूर्वजों का इतना साइंटिफिक चीजें थे।
बिल्कुल।
हाँ
नौ दिन नौ देवियों की भी उपासना की जाती है, इनका अलग एक महत्व है, क्या बताओगे?
देखो, ये नौ दिन जो होता है ना, एक्चुअली ये क्या है, देखो ये हमारा नौ दिन जो होते हैं ना, वो देवी का उपासना जरूर करता है, लेकिन एक बात याद रखिए, वो माँ जगत जननी है, पराम्बिका है और आदि पराशक्ति है। उन्हीं के वजह से सारा सृष्टि ब्रह्मा विष्णु महेश का विस्तार है माँ माँ आदि पराशक्ति से। हम जो जीवात्मा है उसी के अंश है। हम जो पैदा होते हैं ना इस धरती पे, ये हमारा पहला जन्म भी नहीं है, आखिरी जन्म भी नहीं है, ये बीच का है।
बिल्कुल।
हर जीव अपना अपना यात्रा इधर शुरू कर रहा है, चालू रख रहा है। कोई किसी का कोई डॉक्टर बनता है, कोई इंजीनियर बनता है, कोई गरीब रहता है, कोई मोची बनता है, कोई अंबानी बनता है, कोई अमिताभ बनता है, कोई शाहरुख बनता है, कोई अलग अलग, देखो अलग अलग जन्म है लोगों के।
बिल्कुल।
लेकिन इसमें कैसा होता है, इस नौ दिनों में हम अपना कर्म क्षीण, कर्म क्षीण आने से हमारे पूर्व जन्म के कर्म है उसको बुरे कर्मों को कम कर सकते हैं, पुण्य अर्जित कर सकते हैं। और ये नौ नौ रात्रि नौ रात्रि में एक एक देवी का हम जो पूजा करते हैं, इससे नौ ग्रह भी शांत होते हैं। और देखो सबसे बड़ी बात बोलता हूँ, हम तो देवी माँ को मानते हैं, पूजा करते हैं नौ नौ, नौ दुर्गा का और इस अष्टमी के दिन कन्या पूजन भी करते हैं।
बिल्कुल।
इसका महत्व क्या है? ये जो नारी शक्ति है, यानी शक्ति है, शक्ति भगवान शंकर में भी है। देखो, शिव से ई निकाल दो, शिव आके शव बन जाते हैं। नारायण में से, विष्णु में से लक्ष्मी को निकाल दो, दरिद्र नारायण बन जाते हैं। ब्रह्मा में से सरस्वती निकाल दो, ब्रह्मा को ज्ञान नहीं रहता सृष्टि कैसे चलाना। तो ये जो शक्ति है ना, माँ दुर्गा भगवती जो भी शक्ति है, ये शक्ति आकर सृष्टि के संचालन में उनका ही हाथ होता है। जैसा समझ लो एक घर में बल्ब है, बल्ब के अंदर लाइट करंट चले गया तो बल्ब कोई काम का नहीं है।
बिल्कुल।
मोबाइल है, मोबाइल के अंदर अगर तुम्हारा चार्ज नहीं है, सिम कार्ड नहीं है तो तुम्हारा मोबाइल काम नहीं करता।
बिल्कुल।
उसी प्रकार से ये जो शक्ति होती है, घर की स्त्री होती है, माँ, बहन, बेटी, पत्नी, ये घर की शक्ति है। तो हमारा क्या बनता है फर्ज, उनके साथ एक तालमेल बना के चलना, उनको प्रेम से चलाना, प्लस उनके साथ चलना, उनका ध्यान रखना। और अगर हमारी माँ है तो उनकी सेवा करो, बड़ी है अगर हमसे हमसे बहन है तो उनकी सेवा करो, हमसे छोटी है तो उनका लालन पालन बराबर प्यार मोहब्बत से चलाओ। यही होता है शक्ति का प्रारूप, नवरात्रि का संकेत। इसीलिए हमारे इसमें कन्या पूजन होता है ताकि हम कन्या का बहुत मान सम्मान करें, वो कन्या में भी माँ भगवती देवी का रूप देखें। पहला। दूसरा, सुमंगली पूजा भी होता है, जहां पे नवमी और अष्टमी होता ना, महागौरी के दिन वो सुमंगली पूजा भी होता है। वो सुमंगली पूजा में जो सुहासिन, जो हमारे जो सुमंगली औरतें रहती हैं, शादीशुदा औरतें लेडीज है, उनका भी हम पूजा करते हैं, माँ गौरी को सांकेतिक रूप में करते हैं। और देखो एक बात बोलता हूँ, ये जो हमारा हिंदू धर्म है, इसमें हर रूप में हर वर्ण में एक भगवान एक ये है। देखो हम बोलते हैं कि कभी कभार ये भी देखो आउट ऑफ द पॉलिटिक्स बोलता हूँ, नवरात्रि संबंधित है। हम बोलते हैं भाई जो सुहासिन है, जिनका सुहाग है, वो ही सही है करे, ठीक है।
हम्म।
माँ ने एक बार भगवान शंकर को निगल गए थे, वो था धूमावती का रूप, माँ धूमावती का। वो धूमावती का भी पूजा होता है इस धरती पे, वो है अपने ढाका में, जिसको ढाकेश्वरी बोलते हैं, बांग्लादेश का जो कैपिटल है, जो ढाका है, वो ढाकेश्वरी के नाम से बना, वो माँ धूमावती का मंदिर है वहां पे।
देवी है, हाँ।
तो हमारे इसमें कैसा, हम वृद्ध माता को भी पूजा करते हैं, अपने विधवा को भी पूजा करते हैं, छोटी कन्या को भी पूजा करते हैं और महागौरी के रूप में सुमंगली को भी पूजा करते हैं। ये नवरात्रि का महाविशेष पर्व है। इसमें जो भी भक्तजन माता बहनों का मान सम्मान करते हैं, नारी शक्ति का मान सम्मान करते हैं, किसी नारी के बारे में अपशब्द नहीं बोलते हैं और सबको अच्छे से लेके चलते हैं। और जो दुखी हैं, जो गरीब हैं, जो परेशान में है, जो लेडीज औरतें हैं, उनको अगर मदद करते हैं, माँ वैसी माँ भगवती वैसे ही अपने पे कृपा करती है।
बिल्कुल। आ, इस बार जो कि नवरात्रि है, वो नवरात्रि कौन से नक्षत्र पे आ रही है, क्या बताओगे?
देखिए, हमारा जो ये जो नवरात्रि चालू होता है हमेशा कभी भी अश्विनी मास के शुक्ल पक्ष प्रतिपदा तिथि को चालू होता है।
बिल्कुल।
अभी ये जो अपना है पंद्रह नवंबर पंद्रह अक्टूबर 2023 जो रविवार है, उस दिन पे अपना नवरात्रि चालू हो रहा है और घट स्थापना का जो मुहूर्त है सवेरे साढ़े छह बजे से लेके आठ सैतालीस तक का अच्छा मुहूर्त है। उसके बाद ग्यारह अड़तालीस से लेके बारह छत्तीस दोपहर तक, दोपहर का अपना अभिजीत मुहूर्त है जिसमें आप घट स्थापना कर सकते हो। बाकी अगर नहीं हो पाता है तो अगर कोशिश यही करो कि शाम के साढ़े चार बजे से लेके शाम के छह बजे के अंदर कोई भी घट स्थापना नहीं होना चाहिए, कितना भी कारण हो नहीं करे, क्योंकि उस समय पर राहु काल है, इस, इस ये डेढ़ डेढ़ घंटे को अवॉइड करे, ठीक है। और देखो दूसरी बात, तो माँ का हम पूजा करते हैं। देखो हम अभी करने वाले पाठ सप्तशती का पाठ करते हैं, कितने लोग त्रिशती का पाठ करते हैं, कितने लोग देवी भागवत का पाठ करते हैं।
बिल्कुल।
अभी जिनको सामान्य जनता है, जो लोग रोज ऑफिस आते हैं, काम करते हैं, उठते बैठते उनको काम करना है, काम को स्किप नहीं कर सकते, वो लोगों ने क्या करना चाहिए?
बिल्कुल।
वो लोगों ने सवेरे उठकर माता भगवती का दुर्गा चालीसा का पाठ करे। ज्यादा नहीं है, दुर्गा माता माता के माता रानी के भक्ति के गाने घर पे लगा दे जोर से, धूप दीप ले नैवेद्य देकर माँ को पूजा करें। और सबसे बड़ी बात, माँ को लाल रंग का फूल बहुत पसंद है, जो जासवंत का चढ़ाते हैं ना, वो जासवंत का फूल माँ को अगर चढ़ाते हैं, माँ बहुत कृपा करती है, बहुत जल्दी माँ प्रसन्न होती है भक्तों पे, तो वो करना है।
हम्म, हम्म।
और कन्याओं को मीठा खिलाए। और अगर समझो आपको कन्या भोजन भी करने का नहीं है, गरीब कन्याओं को कुछ भी आप मीठा खरीद के दे सकते हैं, जो गरीब बच्चे हैं उनको दे सकते हैं, तो माँ वैसे ही प्रसन्न होती है, क्यों? माँ घट घट के पट पट के निवासी है, सब जानती है माँ।
मेरा ये अगला सवाल है आपसे कि 12 राशियों के हिसाब से 9 दिन कैसे उपासना करें और ये 9 दिनों में किस तरह से आ, हमने पूजा अर्चा करनी चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, क्या बताओगे?
देखिए, ये जो अपना भविष्य दर्पण कार्यक्रम है, ये अपना भविष्य का दस राशियों का कार्यक्रम है, इसमें हम जानेंगे कि मेष राशि से लेके मीन राशि वालों को कैसे माँ का उपासना करना चाहिए। इसमें कैसा देखो, मेष राशि वाले मंगल का नक्षत्र है, माता स्कंद माता का अगर ये पूजा करते हैं मेष राशि वाले तो इनके राशि के कष्ट निकलते हैं। और माता को लाल रंग का फूल, लाल रंग का फल अगर चढ़ाते हैं तो मेष राशि वालों को कल्याणकारी होगा। अगला है अपना वृषभ राशि, जो शुक्र नक्षत्र, शुक्र नक्षत्र, शुक्र ग्रह प्रधान है, तो वृषभ राशि वालों को महागौरी माता का पूजा करना चाहिए, सफेद वस्त्र पहन के करना चाहिए या सफेद फूल माता को अर्पित करें, को और भी नहीं तो सफेद रंग के मिठाई, सफेद पेड़े या बताशे वगैरह अर्पित कर सकते हैं माँ को। और मिथुन राशि वालों को जो बुध का राशि है तो उनको देखते हैं कि क्या लेना है। मिथुन राशि वालों को माता ब्रह्मचारिणी का पूजा करना चाहिए। माता ब्रह्मचारिणी का पूजा करते समय माता को हरे रंग की चूड़ियाँ, बिल्व पत्र और माता को आ, हो सके तो छोटी छोटी कन्याओं को मीठा खिलाएं उस समय पे, वो अच्छा रहेगा। कर्क राशि वाले देखते हैं जो चंद्र का राशि, उनको देखते हैं क्या देखते हैं करके। कर्क राशि वालों को माँ शैलपुत्री का पूजा करना चाहिए। माता शैलपुत्री को दूध से बना हुआ मिठाई अगर हम चढ़ाते हैं और माता को बताशे चढ़ाते हैं तो इससे माँ बहुत जल्दी प्रसन्न होती है।
सिंह राशि वालों को माता कुष्मांडा का पूजा करना चाहिए, क्योंकि जो माँ कुष्मांडा होती है ना, वो इस संसार में जितने भी सूरज हैं, देखो इस धरती पे एक सूरज हमको दिखता है, ऐसे असंख्य करोड़ों सूरज हैं, वो सारे सूरज को शक्ति माँ कुष्मांडा ही देती है।
बिल्कुल।
बिकॉज़ कुष्मांडा ने मतलब क्या है, वो पूरे धरती इस सारे संसार के एनर्जी के स्रोत है, उनसे ही एनर्जी निकलता है कि यह सृष्टि का संचालन है। तो इस सृष्टि का संचालन के जो माँ कर रही है वो माँ कुष्मांडा है। तो सिंह राशि वालों को माँ कुष्मांडा को पूजा करना चाहिए, हो सके तो धूप बत्ती नैवेद्य लाल रंग के फूल वगैरह चढ़ा के माता को पूजा करना चाहिए। आगा है कन्या राशि। कन्या राशि वालों को माता ब्रह्मचारिणी का पूजा करना चाहिए। कन्या राशि वालों को छोटी कन्याओं को मीठा खिलाए, अगर हो सके तो वो कन्या राशि वाले क्या करना, नौ दिन, नौ दिन भी मंदिर जाकर अगर कपूर की 50 ग्राम की डिब्बा या फिर 10 रुपए का, 25 रुपए का जो भी है, नौ दिन भी अगर एक एक डिब्बा भी माता के मंदिर में अगर कर्पूर का चला चढ़ा के आते कन्या राशि वाले, उनको बहुत लाभ होगा। अगला है तुला राशि। तुला राशि वालों देखो, शुक्र का राशि है ये। तुला राशि वालों भी महागौरी माता का पूजा करना चाहिए। ये महागौरी माता का पूजा, माता को इत्र अर्पित करे, सुगंधित फूल अर्पित करे। उसमें भी अगर मोगरे का फूल अगर मिलता है, अगर वो माता को अर्पित करते हैं तो बहुत उनको कृपा मिलता है। सफेद रंग के मिठाई चढ़ाए माँ को। वृश्चिक राशि वाले जो मंगल का राशि है, उनको माँ स्कंद माता का पूजा करना चाहिए। स्कंद माता के पूजा करने में उनको अगर लाल कपड़े पहन सकते तो पहने, और लाल रंग के मिठाई माता को अर्पित करे, गुड़ का बना हुआ कोई चीज का भोग लगाए माता को, और लाल रंग के फल अर्पित करे माता को। अगला है अपना धनुराशि। धनुराशि वालों को माँ चंद्रघंटा का पूजा करना चाहिए। माँ चंद्रघंटा का पूजा इसीलिए करना, चंद्रघंटा जो होती है ना, वो पूरे सृष्टि में जो ओमकार का नाद होता है, घंटा नाद होता है, ओमकार का ध्वनि का जो केंद्र है माँ चंद्रघंटा रहने का, माँ ये चंद्रघंटा के एनर्जी से जो अपना उनकी शक्ति से ओमकार का उत्पन्न हुआ। तो ये जो माँ का जो है चंद्रघंटा रूप का, वो माता पूजा करना चाहिए धनुराशि वाले। तो पीले रंग का वस्त्र पहने और पीले रंग के फूल अगर नैवेद्य में चढ़ाते तो अच्छा। मकर राशि वाले माँ कालरात्रि का पूजा करें और धनुराशि वाले, सॉरी कुंभ राशि वाले भी माँ देवी कालरात्रि का पूजा करें। इससे उनका शनि का प्रकोप शांत होता है, क्योंकि अपना मकर राशि और अपना कुंभ राशि वालों को साढ़े साती भी चल रहा है। माँ कालरात्रि का अगर रात के समय पूजा करते हैं, नीले रंग के फूल अर्पित करते हैं और खास करके अगर नीले रंग के फल वगैरह जो होते हैं, जैसा काले जामुन हो गए, काले अंगूर हो गए, माता को अर्पित करते हैं तो बहुत उसका फल मिलता है। आखिरी अपना मीन राशि, मीन राशि वालों को भी देखो साढ़े साती चल रहा है। मीन राशि वालों को माँ चंद्रघंटा का पूजा करना चाहिए, पीले रंग के वस्त्र पहने और छोटे कन्याओं को पीले रंग के फ्रूट्स वगैरह या पीले रंग के अपने मिठाई वगैरह छोटे कन्याओं को खिलाते हैं तो बहुत अच्छा है। देखो अगला है अपना, हमने तो ये जाना क्या करना क्या नहीं करना, हमें क्या नहीं करना जिससे माँ क्रोधित हो सकती है अपने नवरात्रि में।
क्या नहीं कहा? हाँ। बिल्कुल। नवरात्रि।
देखो सबसे बड़ी बात, अपने सारे माता बहनों को मान सम्मान दे, उनकी बेइज्जती ना करे, कोई भी इंसल्टिंग या फिर उनको बुरा लगने जैसा कोई बात नहीं करे, या उनको ऐसा कुछ दुर्व्यवहार उनके साथ न करे जिससे उनको कष्ट हो, उनको दुख हो, हो सके तो उनको मदद करो। दूसरा बात, अपना नाखून नहीं काटे नवरात्रि के दस दिनों में, अपना केश नहीं काटे यानी बाल नहीं काटे, शेविंग नहीं करे, इतना करे, और अंडा मांस मच्छी मदिरा का सेवन बिल्कुल भी ना करे नवरात्रि में, ध्यान रखना, कोई भी हो नहीं करना चाहिए। और सबसे बड़ी बात कैसा है, नवरात्रि में घर में शांति बना के रखें, सफाई बना के रखें, जल्दी उठे, रात को बैठ के माँ का भजन करे, कुछ नहीं होता, कुछ भी नहीं होता तो बैठ के दुर्गा चालीसा पढ़े, वो भी नहीं होता एक ही मंत्र बोले, जय जय दुर्गे दुर्गति नाशिनी, जय जय काली काल विनाशिनी। जिनको कुछ नहीं आता इतना ही बोलो, माँ पार लगा देगी बेड़ा। और माँ ने अगर कृपा किया, इस इस नवरात्रि से हमारे दर्शकों के घर में सुख समृद्धि और ऐश्वर्य का भरमार हो सकता है। हमारे हाथ में हम कर्म करें, कर्म करेंगे तो हमको फल मिलेगा, नहीं करेंगे तो कहाँ से मिलेगा।
बिल्कुल। ये बात सही है। तो हमने जाना कि नवरात्रि में 9 दिन किस तरह से उपासना करें और क्या करना चाहिए 9 दिनों में और क्या नहीं करना चाहिए, और राशि के अनुसार कौन से राशि के व्यक्ति ने किस तरह से उपासना करनी चाहिए, कौन सा भोग लगाना चाहिए, ये सब हमें जो है आज ज्योतिषाचार्य श्रद्धानंद मोहन जी इन्होंने बताया है आज के भविष्य दर्पण कार्यक्रम में। आज के खास मुलाकात में वक्त चला यह रुकने का। आप देखते रहिए BCN news. नमस्कार।
नमस्कार।